चलो आज हम दो टॉपिक पढ़ेंगे, एक है theories ऑफ corporate governance, एक है models of corporate governance. <coughs> Sorry, theories of corporate governance उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मॉडल्स ऑफ corporate governance ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Theories ऑफ corporate governance में भी तीन थ्योरियां और हैं इसके नीचे, ठीक है, डी ई एफ, शायद तीन या चार थ्योरी और हैं, ठीक है। तो वो इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए नहीं कराई गई। मैं ऐसे बना देता हूँ ताकि आपको ध्यान रहे, कल को आके पूछो, उनका कोई मतलब नहीं है, वो कभी आते नहीं है पेपर में, ठीक है, और वो रेलिवेंट भी नहीं है। अगर आप खुद पढ़ोगे तो खुद ही कहोगे कि यार ये क्या पढ़ लिया हमने, ठीक है। मॉडल्स, अब देखो थ्योरी क्या होती है, थ्योरी एक जस्ट सोच है कि ऐसी चीज़ हो सकती है, ये कहीं कहीं पे ऐसी चीज़ हो, हो, आ, होनी चाहिए, एक सोच है बस। मॉडल्स क्या है, ऐसी सोच को अपनाया गया है कहीं कहीं पे, अमेरिका में, इंडिया में, जर्मनी में, जापान में, यूएस में, यूएस अमेरिका ही हो गया मतलब, मतलब और भी जो यूरोपियन कंट्री हैं या फिर एशियन कंट्री है, वहाँ पे कुछ चीज़ें अपनाई गई हैं, कुछ तरीके अपनाए गए हैं, किस तरीके, क्या सर, Corporate governance को करने के, ठीक है। अभी हम पढ़ेंगे दोनों आपको सेम टू सेम लगेंगे, थ्योरी या फिर मॉडल, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर कहीं कहीं सेम भी लगेंगे तो आपको या तो थ्योरी में से कोई पॉइंट आएगा या फिर मॉडल्स में से आएगा, <coughs> ठीक है। सिमिलर लग भी रहा है तो भी कोई आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है दोस्त। चलो अब इसमें ना मुझे बीच बीच में आज बुक भी रेफर करनी पड़ेगी आपको बताने के लिए, तो मैंने बुक ना अपने फ़ोन में ही एक तरह से डाल दी थी, मैं अपने पास उसको ना ओपन करके रख लेता हूँ आपको ताकि दिक्कत ना हो। चलिए एक बार मोटा मोटा पढ़ लेते हैं। एजेंसी थ्योरी या फिर शेयर होल्डर थ्योरी। देखो <coughs> ये थ्योरी क्या कहती है, ये क्या होता है, एक सोच है, लिख मत देना पेपर में जाके सर सर ने तो सोच बताया था, एक तरह से ये सिर्फ सोच है कि ऐसा हो सकता है, ऐसी चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। आपको वर्ड थ्योरी याद रखना है यहाँ पे। एजेंसी थ्योरी या फिर शेयर होल्डर थ्योरी क्या होती है दोस्त, पहले वैसा समझ लेते हैं, फिर कॉपी में वहाँ से देखेंगे नोट्स में से। एजेंसी थ्योरी मैं ना चार्ट ही बनवा देता हूँ आपको, आपके ये du की बुक में दे रखा है चार्ट। आज से कंटेंट हमने ज़्यादातर सेवेंटी एट्टी परसेंट आपकी कहाँ से उठाया है, आपके टेन ईयर से उठाया है, लेकिन हो सकता है कुछ चीज़ें आपके du की बुक से भी आपको मिल जाए। देखो एजेंसी थ्योरी में होता है जो शेयर होल्डर होता है ना वो मेन होते हैं, सब कुछ उनके मन की कहीं चलेगी, जनरली आपने आप इंडिया में क्या देखा है कि <coughs> शेयर होल्डर मालिक हो गए, काम कौन करता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करते हैं, मैनेजर वगैरह करते हैं, ठीक है, वही डिसीजन लेते हैं, <coughs> कंपनी को चलाने का डिसीजन भी वही लेते हैं। लेकिन ये एजेंसी थ्योरी क्या कहती है कि भैया देखो, शेयर होल्डर अपॉइंट करेंगे मैनेजमेंट को, ठीक है, शेयर होल्डर काम, शेयर होल्डर का मोटिव क्या है, प्रॉफिट कमाना, कि भैया हमें मालिक क्या बोलता है कि हमें भैया कमा के दो, तुम अच्छे डिसीजन लो, कोई गलतियां नहीं होनी चाहिए, कोई नोटिस नहीं आना चाहिए गवर्नमेंट का हमारे पास, प्रॉफिट कमा के दो। मैनेजमेंट इसमें एक अलग तरह से काम करता है, वो कहता है अच्छा ठीक है भाई, मैं तेरे बिहाफ पे काम कर रहा हूँ, लेकिन मुझे चाहिए इतना प्रॉफिट, सॉरी मुझे इतनी सैलरी चाहिए, मुझे इतना बोनस चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए। तो दोनों ना अपने अपने मन के चलते हैं, दोनों का काम अलग है। अब आप कहोगे सर कैसा काम अलग है, ध्यान सोचना, कंफ्यूजिंग रहेगा आज की क्लास थोड़ी सी, बट आप लेकिन थोड़ा सा दिमाग खोल के रखना। शेयर होल्डर के हिसाब से सारा काम चलेगा एजेंसी थ्योरी में। तो शेयर होल्डर हो गया मेन बंदे, प्रिंसिपल बोलेंगे, और मैनेजमेंट क्या हो गया उसका एजेंट, इसीलिए बोलते हैं उसको एजेंट थ्योरी, ठीक है। देखो आपकी बुक में दे रखा है ये प्रिंसिपल ही थ्योरी हुई ना, ठीक है। अरे प्रिंसिपल की स्पेलिंग गलत हो गई, प्रिंसिपल बोल लो या फिर यहाँ पे ब्रैकेट में लिख लो शेयर होल्डर, बट जो टेंशन ना लो, समझ में आ जाएगा जिनके मन में डाउट आ रहा है, ठीक है। शेयर होल्डर हो गया आपका, एक होता है आपका एजेंट, ठीक है। ये अपॉइंट करेगा इसे, शेयर होल्डर तो मैनेजमेंट रखेंगे, अपॉइंट करेंगे, और ये क्या करेगा, इसके लिए क्या करेगा, काम करेगा, मैनेज करेगा, ठीक है। इनका काम क्या है, इनको आपकी बुक में जो लिखा है मैं वही पढ़ाऊंगा, मैं अपने हिसाब से बता के नहीं बताऊंगा भाई, ठीक है। अपॉइंट करना और इनको काम डेलीगेट करना, इनका काम क्या है, परफॉर्म करना, मैनेज करना, परफॉर्म करना एक ही बात है। मैं परफॉर्म वर्ड लिख देता हूँ जो आपकी बुक में है, ये मैं अपनी तरफ से नहीं बता रहा दोस्त, ये आपके du की बुक में दे रखा है। इतने कॉन्सेप्ट है। अब देखो प्रिंसिपल यानी शेयर होल्डर क्या बोलेंगे, अपने बिहाफ पे क्या रखेंगे, मैनेजमेंट, शॉर्ट में लिख देता हूँ मैनेजमेंट। और ये काम करेंगे इसके बिहाफ पे, इनकी ज़्यादा नहीं चलेगी। अगर उनको कोई बड़ा डिसीजन लेना भी है तो वो शेयर होल्डर से जाके पूछना पड़ेगा, भैया हमने कोई बड़ा डिसीजन ले रहा तू बता, ठीक है। बस इतना फ़र्क है, समझ रहे हो। अभी आपको कन्फ्यूजन नहीं होगी, जब नेक्स्ट पॉइंट पढ़ाऊंगा ना तब कन्फ्यूजन होगी। तो अभी आप समझ गए कि प्रिंसिपल अपॉइंट करता है एजेंट्स अपने मैनेजर को, यानी एजेंट को, और एजेंट उसके बिहाफ पे काम करता है। एजेंट काम करता है अपने प्रॉफिट के लिए, अपने सैलरी के लिए, और ये काम करवाता है उससे अपने प्रॉफिट के लिए। एक बार पढ़ें उसको, देखो पढ़ने में थोड़ा समझ में आएगा। The theory is based on concept of separation of ownership and control. यहाँ पे ऑनरशिप के यानी सारे काम कौन करेगा, ऑनरशिप, जिसके पास ऑनरशिप है उसकी चलेगी। कहने का मतलब ये है, share holder as owner of the company decide the objective of the company. सीधी सी बात है, शेयर होल्डर डिसाइड करेंगे कि कंपनी का ऑब्जेक्टिव क्या है। Thus the share holder the manager, देखो मैनेजर को कहा जाएगा एजेंट जो कि कंपनी चलाएंगे on behalf of share holder, और शेयर होल्डर कहा जाएगा प्रिंसिपल। ठीक है दोस्त, ये हमने पीछे, अभी पीछे देख ही लिया ग्राफ में। अब यहाँ से पढ़ो, the agency problem arise because of the manager will not solely act to maximise the share holders wealth, they may protect the own interest और सीक the goal to maximise. अच्छा इसने क्या करा, वही लिख दिया, ठीक है। अब इसमें देखो दिक्कत क्या होती है दोस्त, इसमें दिक्कत ये होती है ना, जो मैनेजमेंट है उनके पास ज़्यादा शेयर्स होते ही नहीं है। ये पॉइंट है मेन जानने वाला। उनके पास जब ज़्यादा शेयर नहीं होंगे वो तो कहेंगे हम तो सैलरी पे काम कर रहे हैं, ठीक है प्रॉफिट हुआ हुआ, नहीं हुआ नहीं हुआ। ये सोच रहती है इसमें मैनेजमेंट की, यानी एजेंट की। यहाँ पे एजेंट की थोड़ी सोच में प्रॉब्लम है। <coughs> वो कहता है मेरे पास तो शेयर वेयर है ही नहीं यार, तो मैं क्या करूँ, ठीक है उसने बोल दिया काम करने के लिए तो कर देंगे, कंपनी चला रहे हैं चल रही है तो ठीक है, नहीं चली तो ठीक है। वो इतना ध्यान नहीं देते हैं। तो फिर इनका अपना ऑब्जेक्टिव हो जाता है और प्रिंसिपल का अपना ऑब्जेक्टिव हो जाता है, दोनों अपने अपने मन के मौजे बोलते हैं। यहाँ पे मैं बहुत लेमैन लैंग्वेज में समझा रहा हूँ, लेकिन आपको कंटेंट ये याद रखना है जहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, क्योंकि इसको लोग ना बहुत ही बुकिश लैंग्वेज में समझाते हैं, मैंने देखा है और बच्चों से बात की है, बहुत बुकिश लैंग्वेज में समझाते हैं, लोगों को समझ में आता नहीं है, वो बहुत ही ज़्यादा डीप चले जाते हैं, बिल्कुल ही जो यूएस का कॉन्सेप्ट है वहाँ चले जाते हैं, जबकि du के बुक में उतना दे भी नहीं रखा और ना आपको उतना लिखना है, ठीक है, ना फालतू का। अब देखो क्रिटिसिज्म क्या होता है इसमें, क्रिटिसिज्म एक तरह से लिमिटेशन समझ लो। क्रिटिसिज्म किसी को क्रिटिसाइज करना, उसकी ज़बरदस्ती कमियां निकालना, ठीक है, कमियां निकालना बोल दो या फिर लिमिटेशन बोल दो, एक ही बात है यहाँ के लिए। More stress on share holder, देखो सारी जिम्मेदारी शेयर होल्डर की होती है, सारे डिसीजन उसको लेने पड़ते हैं, तो सारा सारा भार किससे पड़ेगा, शेयर होल्डर पे। हर कोई डिसीजन लेना तो मैनेजमेंट खुद नहीं ले लेता, वो पूछता कि भाई तू बता ये चीज़ कर दूँ कि नहीं करूँ। अगला, not relevant for developing country. जो डेवलपिंग कंट्री, जैसे अपनी कंट्री क्या है, इंडिया, इंडिया भी एक डेवलपिंग कंट्री है, ठीक है, डेवलपिंग कंट्री ऐसा नहीं है कि सब कुछ मालिक ही बोले तभी काम हो, मतलब डेवलपमेंट के लिए क्या होता है, शेयर होल्डर तो चलो मालिक हैं, लेकिन जो चलाने वाले हैं, मैनेजमेंट है, मैनेजर हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं, उनको भी डिसीजन पावर होनी चाहिए, ताकि, क्योंकि उन्हीं को कंपनी चलानी है, उनको पता है कंपनी के लिए क्या सही है क्या गलत है। उनको अगर पावर होगी थोड़ी बहुत डिसीजन मेकिंग की तो वो अच्छे से कंपनी चला पाएंगे। लेकिन इस वाले में क्या होता है, एजेंसी थ्योरी में उनको पास ज़्यादा राइट नहीं होता, बहुत सी चीज़ें उनको पूछनी पड़ती है शेयर होल्डर से। ठीक है, last point, over statement of self interest qualities. अब ये थोड़ा सही से, ठीक है, इसमें क्या होता है, मैं बुक में देखता हूँ आपको क्या समझाना है, प्रॉब्लम क्या है इसमें, ये चीज़ आपको ना कैसे समझाऊँ, देखो इजी समझते हैं। अब दिक्कत क्या है यहाँ पे, तो इसके पास कोई शेयर है नहीं मैनेजमेंट के पास, तो ये क्या करेगा दोस्त, ये ज़्यादा ध्यान देगा नहीं। अगर जो इसका बैकग्राउंड है ये उस हिसाब से काम करेगा। इसने पिछली कंपनी में भी ज़्यादा ध्यान नहीं दिया था, वहाँ पे भी इस पर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं थी, कोई इसके ऊपर दबाव नहीं था काम करने का कुछ, तो वहाँ भी ढंग से काम नहीं करता था। इसका बैकग्राउंड या फिर इसका पिछले पिछले एक्सपीरियंस जैसा उसने काम किया है वैसे वो यहाँ भी करेगा, और वो अपने इंटरेस्टेड पे ज़्यादा काम करेगा। मतलब वो ये देखा कि मेरे को सैलरी मिल रही है ना, मेरे को बोनस मिल रहा है ना, बहुत है, अपना इंटरेस्ट ढूंढेगा वो। ठीक है, वो ज़्यादा कंपनी के बारे में नहीं सोचेगा। ये हो गया एजेंसी थ्योरी। अब आता है स्टूवर्ड, स्टीवर्ड बोल लो, स्टूवर्ड बोल लो, वैसे तो स्टूवर्डशिप होता है मेन इसका प्रोनाउंसिएशन। अब स्टूवर्ड थ्योरी में क्या होता है, थोड़ा सा डिफरेंट है पहले से। ये सोच क्या कहती है दोस्त, ये सोच कहती है कि शेयर होल्डर तो हैं ही, वो अपॉइंट करेंगे मैनेजमेंट को, लेकिन यहाँ पे मैनेजमेंट जो है ना, इसके पास भी कुछ पावर्स होंगी, इसके पास भी थोड़े बहुत शेयर होंगे। जैसे इंडिया में क्या होता है, अपने इंडिया में जो मैनेजमेंट होता है उसके पास भी थोड़े बहुत शेयर होते हैं ताकि वो अच्छे से काम करे। तो यहाँ पे ना वो भी अपने डिसीजन बनाता है और काम अच्छे से करता है। ये नहीं है कि वो अपने अपने बारे में ही सोचेगा, यहाँ पे वो कंपनी के बारे में भी सोचता है, ये वो सोच है। ठीक है, चलिए पढ़ते हैं। Steward theory of C G is an alternative of agency theory. ठीक है, it argues that the manager are trustworthy and not prone. इस थ्योरी के हिसाब से क्या होता है, जो मैनेजर होता है ना वो भाई थोड़ा ना ट्रस्टवर्दी होता है, ठीक है, और वो ऐसा नहीं चाहेगा कभी, not prone to misappropriate. इस थ्योरी के हिसाब से थ्योरी कहती है कि मैनेजर ना अच्छे से काम करना चाहिए, वो जानबूझ के गलतियां नहीं करेगा कंपनी में, कहने का मतलब हरामखोरी नहीं करेगा, काम करेगा अपना जो करना है, कंपनी को चलाएगा ढंग से। ये थ्योरी ये कहती है। पिछली थ्योरी क्या कहती थी कि यार वो तो अपने बारे में सोचता है मैनेजर, और शेयर होल्डर अपने बारे में सोचता है। यहाँ पे क्या, यहाँ पे ये सोच है, ये सोच है कि मैनेजमेंट भी कंपनी के बारे में सोचेगा, कंपनी के में कोई गलतियां नहीं करेगा जानबूझ के। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Manager is left on their own, देखो बहुत प्यारी लाइन है। मैनेजमेंट को अपने ऊपर छोड़ दिया जाता है किस चीज़ के लिए, डिसीजन, ताकि वो डिसीजन ले पाए। वहाँ पर डिसीजन नहीं ले पाता था, यहाँ पे वो अपना डिसीजन ले पाएगा। कुछ भी काम करना, कोई बड़ा डिसीजन लेना, कोई बड़ी मशीनरी खरीदनी है, नए कॉन्ट्रैक्ट उठाने हैं, नई पार्टी से बात करना है, ठीक है। चलो ये पॉइंट हो गया आपका। तो इसीलिए क्योंकि इस पर ट्रस्ट रहता है तो इसीलिए इसको ट्रस्ट ट्रस्टीशिप थ्योरी भी कहा जाता है। The theory argues that the manager are not only agent of the shareholder, they are good steward. Steward का मतलब क्या होता है तो आपको बताया ही नहीं। स्टूवर्ड का मतलब होता है देख रेख करने वाला। देख रेख करने वाला क्या होता है? टेयर, टे, केयर टेकर। क्या बोल रहा हूँ मैं अभी यार, जुबान फिसल रही है। क्या बोलता है? केयर टेकर, इसे केयर टेकर ही बोलते हैं, ठीक है। तो ये एक तरह से केयर टेकर का काम करेगा। केयर टेकर तो सुना ही होगा आपने, जब अपना घर छोड़, जैसे जो अमीर लोग होते हैं वो अपना घर छोड़ के कई दिनों के लिए घूमने चले जाते हैं या फिर बाहर शिफ्ट हो जाते हैं दूसरी कंट्री में, यूएस, यूके, कनाडा रहने लग जाते हैं और यहाँ पे घर छोड़ देते हैं एक केयर टेकर के भरोसे। वो केयर टेकर क्या क्या करता है, अच्छे से देखभाल करता है घर की, ठीक है। घर में कोई कमी हो, सफाई हो, सब कुछ वो देखता है। सिमिलरली ये यहाँ पे केयर टेकर की तरह से काम करता है इस थ्योरी में मैनेजमेंट, ठीक है। आगे क्या था, company and work diligently to attain the high level of corporate profit, ताकि कॉर्पोरेट प्रॉफिट अच्छे से हो और शेयर होल्डर को अच्छा रिटर्न मिले, <coughs> ठीक है। It does not consider the interest and the right of stakeholder. अब इसमें एक इश्यू और भी है, ये देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है भाई, देख लो। स्टेक होल्डर क्या होते हैं हमारे? स्टेक होल्डर मतलब शेयर होल्डर भी आ गया, गवर्नमेंट गवर्नमेंट भी आ गई, गवर्नमेंट गवर्नमेंट भी आ गई, एम्प्लॉयज भी आ गए, मैनेजमेंट भी आ गया, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट भी आ गया, इन्वेस्टर भी आ गए, स्टेक होल्डर तो सारे आ जाएगा जो भी रिलेटेड होते हैं। इस थ्योरी में बस ये है कि ये सब सारे स्टेक होल्डर पे ध्यान नहीं देता मैनेजमेंट, उसका काम क्या है, कंपनी पे ध्यान देना और ताकि शेयर होल्डर का प्रॉफिट हो अच्छा खासा। उसको मतलब नहीं है इन्वेस्टर जाए बाढ़ में, उसको मतलब नहीं है गवर्नमेंट को ठीक है टैक्स कम बचा, टैक्स में हमने चोरी चकारी कर ली, चोरी चकारी करके हमने काम करवा दिया, ऐसा लिख मत देना, मैं बता रहा हूँ, लॉजिक बता रहा हूँ। तो ये सारे स्टेक होल्डर पे ध्यान नहीं देता, ये ध्यान देता है मेनली किस पे, शेयर होल्डर पे, ठीक है दोस्त, बस इतना फर्क है। अब आता है स्टेक होल्डर थ्योरी। अब इतने पढ़ने के बाद तो आप समझ ही गए होंगे स्टेक होल्डर थ्योरी में क्या होता है। इस थ्योरी में क्या होता है, सबका ध्यान रखा जाता है दोस्त, गवर्न ताकि सबको <laughs> किसी का घाटा ना हो। गवर्नमेंट को अपना जो उतना टैक्स बनता है कंपनी उतना टैक्स भरे, सोसाइटी के लिए अगर कुछ काम करना तो सोसाइटी के लिए काम करे कंपनी, शेयर होल्डर के लिए प्रॉफिट जनरेट करा के दे, मैनेजर को जितनी सैलरी मिलनी है उतनी सैलरी मिले, एम्प्लॉय को जितना उससे काम के बदले मिलना चाहिए उतना मिले, यानी सबको सबके हिसाब से फायदा हो। This is called stake holder theory, ठीक है। अच्छा, इसका अगर क्रिटिसिज्म पॉइंट होगा ना तो ये वाला होगा, ये इसका क्रिटिसिज्म पॉइंट है, ठीक है। लास्ट ये वाला यहाँ पे आप लिख लो क्रिटिसिज्म, अरे यार क्रिटिसिज्म, ये इसका क्रिटिसिज्म है यहाँ से। अगला स्टेक होल्डर मैंने बता ही दिया है। यहाँ पे क्या है देखो, इसका मतलब क्या होता है कि नॉट सिर्फ शेयर होल्डर का इंटरेस्ट देखना नहीं है ऐसा काम, इसका काम क्या है, maximise or change from maximise the interest of share holder to maximise the interest of the company, यानी पूरी की पूरी कंपनी की वैल्यू बढ़े। जब सबको फायदा होगा तो कंपनी की वैल्यू भी बढ़ेगी दोस्त। इसका कहने का मतलब ये है, यानी ये सब पे ध्यान देगा, स्टेक होल्डर लिखा है, शेयर होल्डर नहीं है, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब इसमें कमियां क्या होती है, इसमें क्रिटिसिज्म क्या पॉइंट है, दिस थ्योरी क्रिटिकल। देखो कहने को होता है, ये वाला पॉइंट क्या है क्रिटिसिज्म, सुन लो, कहने को होता है आप सबका ध्यान दे लो, लेकिन क्या हो पाता है ऐसा है? कंपनी क्या करती है, सोचती है कि यार नया एम्प्लॉय आए, एम्प्लॉय को कम से कम सैलरी देनी पड़े, काम उससे करवा रहे हैं दस लाख का, सैलरी दे रहे हैं उसको एक लाख, ऐसा होता है, ठीक है। आप भी जानते हो या नहीं जानते तो जान जाओगे, ठीक है। और हर कंपनी चाहती है कि कम से कम टैक्स भरना पड़े, तो वो कुछ ऐसा नुक्स, नुस्खे निकालती है, नुस्खे निकालती है कि उसको टैक्स कम भरना भरना पड़े। ऐसे लॉज के इनकम टैक्स के कुछ ऐसे पॉइंट्स निकाल लेती है ताकि उसको टैक्स कम भरना पड़े। तो हर किसी को खुश रखना ये पॉसिबल नहीं है, यही है इसका क्रिटिसाइज्ड पॉइंट, और जो सही भी है। आपको लगता है हर किसी को खुश रख पाओगे सारे स्टेक होल्डर को, ऐसा होता नहीं है जनरली। तो यही इसका मेन क्रिटिसिज्म पॉइंट है। अब देखो दोस्त, है क्या दिक्कत आपकी बुक में ना, इसके भी क्रिटिसिज्म पॉइंट ज़्यादा दे रखे हैं और इसके भी थोड़े से एक दो पॉइंट और होंगे, इसके भी दो चार पॉइंट और होंगे, लेकिन कई लोग और बुक में क्रिटिसिज्म पॉइंट पढ़ाते ही नहीं है। तो हमने उतना पढ़ा है जितना आपके लिए रेलिवेंट है और जो आपके एग्जाम पॉइंट एग्जाम में आपको एक्स्ट्रा मार्क दिला सकता है। इससे ज़्यादा करोगे कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। इससे कम करोगे, वह लोगों की बुक में आप देखोगे ना, बहुत से टीचर पढ़ाते हैं इसको, वो सिर्फ थ्योरी थ्योरी पढ़ा देते हैं और वो भी बिल्कुल बुकिश लैंग्वेज में बताएंगे आपको। और क्रिटिसिज्म पॉइंट बहुत कम लोग कराते हैं, बहुत कम लोग कराते हैं, और जो लोग कराते हैं वो बहुत ज़्यादा डीप में घुसते हैं। उतना घुसने का फ़ायदा नहीं है। मैं भी जानता हूँ, आप भी जानते हो कि आप इस सब्जेक्ट को कितना रेलिवेंस देना चाहते हो। मेरा मोटिव ये है कि इस सब्जेक्ट से आपके नंबर बढ़ जाएँ एक्स्ट्रा से एक्स्ट्रा, कम से कम मेहनत में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर इसमें ला पाओ आप। वो पॉइंट में आप ज़्यादा ध्यान दोगे, जो पॉइंट आपके पेपर में आने ही नहीं है तो फिर फ़ायदा ही नहीं है, क्योंकि मुझे पता है आप कहाँ ज़्यादा ध्यान दोगे, आप ऑडिट उसमें अकाउंट्स में ज़्यादा ध्यान दोगे, टैक्स में ज़्यादा ध्यान दोगे, एफएम कॉस्टिंग में ज़्यादा ध्यान दोगे, ठीक है।